तो फ्रेंड्स दिस इस अशन फ्रॉम बी आर्सी आज दोस्तों आपके लिए बहुती इंपोर्टन्ट वीडियो लेके आया हूँ जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने एक मिक्सर पड़ा है जो की 22 चैनल का मिक्सर है लाइव वले जितने भी मेरे भाई है उनके लिए ये बहुती इंपोर्टन्ट वीडियो है इसमें मैं इस मिक्सर के बारे में आपको पूरी जानकारी दूँगा और पहले 10 कस्टमर्स के लिए स्पेशल डिसकाउंट दूँगा जो की थोड़ा डिसकाउंट नहीं होगा पांच हजार रुपे एक मिक्सर में मैं आपको डिसकाउंट प्रोवाइट करूँगा पहले 10 कस्टमर्स के लिए चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को मैं इस 22 चैनल के मिक्सर के बारे में जानकारी देता हूँ आपको में भी आपको XLR दिख रहा है बट इसमें क्या है इसमें stereo चैनल भी है अलब अगर आप P38 जैक लगाते हैं तो इसमें आप stereo करके output भी ले सकते हैं बट इन में stereo output लेने के लिए आपको stereo jack लगाना पड़ेगा Mono Jacks से Mono Output आईगी इसमें आप Mono 2 Jacks लगाके Stereo Out ले सकते हैं या फिर Left वले पार्ट में जो की Mono है उसमें भी Stereo Jacks लगाके Stereo Output भी ले सकते हैं बाकी इसके अलावा जो आपको 19-20 दिख रहा है वो एक Stereo Channel है उसमें आप Left लगाके Single Input से दोनों Output भी ले सकते हैं Left राइट लगाके दोनों Output भी ले सकते हैं वैसे 21-22 जो दिया हुआ है बहुत ही Important Channel है ये भाई लोग हमारे सारे इसको Skip कर जाते हैं इसको Use नहीं करते हैं बट ये बहुत Important Channel है इसके अंदर 2-3 Features है इस Channel में जो किसी भी और Channel में नहीं मिलेंगे आपको एक Feature है इसके अंदर आपको RC Input दे रखी है जिसमें आप Stereo Input ले सकते हो RC Wire से भी जो कि और किसी भी Channel में आपको ये Profility नहीं दे रखी है उसके बाद जो सबसे Important Part है इसका इसमें आपको एक Interface दे रखा है जिसको हम Audio Interface बोलते हैं ये एक Special Cable आती है जिसको हम MIDI Cable कहते हैं वो आप अपने PC से मतलब कि Desktop या Laptop से Attach करके इसके Through आप Recording कर सकते हो और इसके Through जो Recorded है इसके अंदर Play कर सकते हो ये एक Facility होती है जो कि हर Mixer में नहीं है ये एक Live का Mixer है इसको आप Live Purpose के लिए और Studio Use के लिए भी कई भाई हमारे यूज करते हैं जिनको ज़्यादा Inputs चाहिए इसके अंदर आपकी Recording जो Studio Recording है उस Quality की Recording इसमें हो जाएगी आपकी बाकी आगे Mixer का Start करते हैं ये Mixer Live Mixer क्यों है और ये क्यों उसमें इतना बढ़िया है उसके बारे में आपको बताता हूँ पहले के जो 8 Channel है 1 से लेके 8 के अंदर आपको Limiter मिलेगा जो कि अगर आप उसको On कर दोगे तो एक Certain Level पे Sound को रोक लगा देगा अगर वो चीज आपको चाहिए तो वो Whistle Control करने के लिए आपको बहुत ही अच्छा फीचर दे रखा है तो One से लेके 8 तक आपके पास जो एक Special Option है वो है Limiter की तो उस पे आप एक रोक लगा सकते हो एक Limiter मतलब एक Certain Level सेट कर सकते हो Limiter के थूँ उसके आलावा हमारे पास जैसे की आप देख पा रहे है 7, 8, 9 और 10 में हमने एक High Cut की Facility भी दी गया है मतलब इसमें क्या होगा High Cut का मतलब यह नहीं कि High Cut हो जाएगी High Cut का मतलब है Low जो Frequency है वो 80 Hz से Cut हो जाएगी मतलब कि जो भी Frequency 80 Hz से नीचे की Frequency है वो Cut हो जाएगी उसके उपर की Frequency ही जाएगी उसके बाद इसके अंदर आपके पास Gain Gain और 100 Gain के नीचे यह एक बटन दे रख है यहाँ पे Gain है Gain के नीचे एक बटन दे रख है जिस पे 100 Hz की Frequency Cut है 100 Hz के नीचे की Frequency भी आप इन सभी चैनल में Cut कर सकते हो High Cut अलग है और यहाँ पे 100 Hz की Frequency Cut अलग है उसके बाद आपको इसके अंदर Equalizer दे रखे हैं उसके अंदर आपको HF, High Mid, Low Mid और Low 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 parameters दे रखे हैं जिसमें आप High मतलब चनकार सेट कर सकते हो High Mid मैं मतलब Mid और High का क्या combination होना चाहिए क्या frequency चाहिए क्या parameter चाहिए इन दोनो frequencies को आप tune करके अपनी High और Mid के combination को आप ज़्यादा better कर सकते हो उसके बाद Low और Mid की Frequency दे रखी है जिसमें Low मतलब Base, Mid मतलब आवाज के दोनों को मिलाके Mid के अंदर आपको कितनी Base चाहिए कितनी नहीं चाहिए वह parameters आप set कर सकते हो और 6 जो frequency आपको दे रखी है वह दे रखा है कि Low कितनी चाहिए आपको Base कितनी चाहिए धमक कितनी चाहिए वह आप इस frequency से set कर सकते हो बाकी यह तो हो गया गेन और बाकी Equalizer के सारे parameters हो गए इसके बाद आपको 5 Ox दे रहे हैं 5 Ox की options मिल रही है इस Mixer में जो कि बहुत अच्छी option है इस Price Range के Mixer में आपको इतनी सारी options कभी भी नहीं मिलेंगी इसमें आपको 5 Ox और Left Right जो की Pen लिखा हुआ है Yellow Nob है यह Left Right है यहाँ पे आपको Mute का Switch मिल रहा है किसी भी Channel को आप Mute करना चाहते हैं तो आप इसको Mute कर सकते हैं Mute का Switch यहाँ पे Red Color में Show कर रहा है और इसके साथ एक Indigator है जो की Peak बताएगा कि अगर कोई Distorted Signal इसके अंदर किसी भी Channel में आ रहा है तो उसमें यह Peak Channel वाली Light On हो जाएगी इसके अलावा इसके अंदर 100mm का Fader दे रहा है जो की Fader है उसका Size बहुत बड़ है जो Size है वो है 100mm का Normal Mixers के अंदर 50 से 75mm का Fader होता है इसके अंदर हमने आपको 100mm का Fader दिया है इसके अंदर उसके बाद PFL दे रहा है PFL का मतलब होता है कि जो इस Channel में Input आ रही है इस Channel इदर Output आप देखना चाते हो क्या Signal आ रहा है तो आप उसको Click करोगे Press करोगे तो उस Channel की Output यहां पे आपको Show हो जाएगी उसके अलावा आपको 1,2,3,4 और Master Out के Channel Selection दे रखे हैं मतलब इसके अंदर हमारे पास 5 AUX और 4 Group हैं 4 Group के अलावा 2 LR है जो की Master Out होते हैं तो उसमें किसी भी Channel में आप कुछ भी देना चाते हो या किसी Channel में आप नहीं देना चाते हो मानके चलो नमबर वन चैनल पे हमने Vocalist लगाया Vocal वाले को आप चाते हो कि हमने 5 AUX है हमने 5 AUX के 5 AUX यूज़ कर रहे हैं चलो हम 2 AUX यूज़ कर रहे हैं 2 AUX पे हमने 2 Monitors लगा रखे हैं Group पे हमने पीछे के Top लगा रखे हैं और 3-4 पे हमने आगे के Top लगा रखे हैं Master पे हमने Base लगा रखे हैं एक Example है कोई कैसा भी Set कर सकता है मैं चाहता हो मेरी आवाज Monitor में आए Front वाले Top में आए पिछे वाले Top में आवाज ना आए या एक Top पे आए दूसरे में ना आए तो वो सारा Control आप Group और Aux से कर सकते हो किसी में भी आपको वाज चाहिए तो वो Aux का Volume खोलोगे किसी Group में चाहिए आवाज या Master Out में चाहिए आवाज तो आप यहां से वो Button क्लिक करोगे यहां पे Fader है 1-2 का यह Fader है 3-4 का यह Fader है Master का यह Fader है तो यहां से आप सारी इसकी Output और Input आप Set कर सकते हो उसके बाद जो Part आ जाता है यह Part आ जाता है इसके अंदर आपके पास Double Effects है मतलब 2 Effects दे रखे हैं अब यह आपकी मर्जी है आप उस Effects को कैसे यूज करना चाहते हो इसमें Normally हर थरीके का Effects दे रख है इसके अंदर दे रखे हैं Normally क्या करते हैं लोग एक चैनल पे एक effect एक चैनल पे एक effect आप लगा सकते हैं और किसी भी चैनल में वह effect अगर आप डालना चाहते हैं वह डाल सकते हैं वह आपकी मर्जी है मानके चलिए Channel 1 में हमें एक effect भी उसकरना है तो हम एक volume खोलेंगे अगर दोनों effect भी उसकरने है तो हम दूसरा volume भी खोल देंगे यह हमें दो blue color के जो knobs दे रखी हैं वह इसको select करने के लिए दे रखी हैं उसके बाद यहां पे भी आपको facility दे रखी है कि आपने इस effect को aux में देना है के नहीं देना तो वह भी आप select कर सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि सामने वाले monitors हमने aux 1 और aux 2 पे दे रखे हैं और उसमें हमें output चाहिए कि नहीं चाहिए effect की तो वह हम यह aux से select कर सकते हैं aux को हम pre-post कर सकते हैं यहां पे एक USB power के लिए दे रखे हैं यहां पे अगर आपको रात को लगता है light कम है तो वह भी आप यहां पे एक extra 5 volts का लैंप लगा सकते हैं 48 volts इसके अंदर है सारे channels को mute करना यहां से हो जाएगा बाकी यह area दे रखे हैं यह 5 aux चार ग्रुप 2 LR का दे रखे हैं यहां पे headphones के लिए jack है और यहां पे foot switch के लिए power all off इसके नीचे है तो आपको कुछ भी इसके बारे में जानकारी चाहिए तो हम आपको properly WhatsApp call पे भी समझा सकते हैं बाकी यह वीडियो से आपको मेरे को लगता है कि पूरी complete जानकारी मिल गई होगी फोटोज और वीडियोज में इसकी अलग से अपलोड कर दूँगा थैंक यू फॉर वचिंग आप वीडियो थैंक्स अलोट बाबाई